Hello students, welcome to Magnet Brains, कैसे हैं आप सभी लोग, I hope आप सब बढ़िया होंगे आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है Free of cost, quality education from class K to class 12 जी हाँ सही सुना आपने किंटे गाडिन से लेकर class 12 तक की कराई जाती है आपको complete education वो भी free of cost प्रोवाइड तो करना क्या है आपको YouTube चैनल पर जाना है और कर देना है Magnet Brains को subscribe जहां पर आपको CVC board से लेकर other state board जैसे की UP board, MP board, Bihar board जैसे courses भी available है यहां तक की आपको practice questions भी आपर solve कराई जाते हैं e-books and e-notes की जो link है आपको description box में मिल जाएगी तो करते हैं आज की video start, मेरा नाम है हश्मित कौर और मैं हूँ आपकी math faculty तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे chapter 3 जिसका नाम क्या है number play उसका कौनसर topic playing with digits से digits से हम कैसे खेल सकते हैं and questions को solve कर सकते हैं यह हम इस topic में पढ़ने वाले हैं यह topic आपके लिए बहुत ही जाधा interesting होने वाला है ठीक है? दैन उसके बाद हम क्या करेंगे? figure it out solve करेंगे जो कि आपके page number 60 पर देकर रखा हुआ है लेकिन इससे previous वीडियो में हमने क्या पढ़ा था patterns of numbers on number line मतला number line में हम numbers के patterns को कैसे represent करेंगे कैसे place करेंगे, कैसे mark करेंगे यह हमने last वीडियो में देखा था तो अगर आपने वो topic नहीं पढ़ा है सबसे पहले जाके आपको वही topic पढ़ना है वो वीडियो अच्छी लगे तो उस वीडियो को like, comment and share करना है and then फिर आना है इस topic पर ठीक है चलिए सबसे पहले हमें क्या देखे रखा है playing with digits में we start writing numbers from 1, 2, 3 and so on मतलब हम numbers कहां से लिखना start करते हैं 1 से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ऐसे हम numbers लिखना start करते है and there are 9 1 digit number बोला जा रहा है कि हमारे पास अगर numbers की बात करें तो 1 digit numbers कितने है 9 है कैसे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and then 10 अगर हम digits count करते हैं यहां पर एक ही digit है यहां पर भी एक digit है यहां पर भी एक digit यहां पर भी एक digit है यहां पर भी एक digit यहां पर भी एक डिजिट, यहां पर भी एक डिजिट, यहां पर भी एक डिजिट है, लेकिन जैसे ही हम 10 पर पहुचते हैं, तो हमें 2 डिजिट दिखेंगी, 1 और 1 0, ऐसी हम 11 लिखेंगे, again हमें 2 डिजिट दिखेंगी, 12 लिखेंगे, again 2 डिजिट, तो इसके बाद के जो भ नंबर्स ही देखने को मिल रहे हैं ठीक है आगे समझ में चलिए फाइंड आउट हाव मेनी नंबर्स है टू डिजिट्स थ्री डिजिट्स फोर डिजिट्स एंड फाइव डिजिट्स हमें क्या फाइड आउट करना है कि कितने नंबर्स है जिनमें टू डिजिट्स है कितने जिनमें 3 digits हैं, कितने numbers हैं, जिनमें 4 digits हैं and कितने numbers हैं, जिनमें 5 digits हैं, ठीक है, अब ये तो सिर्फ 9 numbers थे, इसलिए हमने क्या किया, आसानी से उसे count कर लिया, लेकिन अगर 2 digits वाले numbers की बात करें तो वो किसके बीच में आते हैं, तो 10 से लेकर 99 के बीच में तो पूरे numbers count करने बैठोगे क्या, 1, 2, 3, 4, ऐसे करते करते, फिर 3 digits की बात करें तो और ही जादा, 100 and 9, 9, 9 के बीच में आते हैं, count करने बैठोगे, नहीं, इसके लिए मैं आपको एक short trick बताऊंगी, जिसके साथ आप क्या कर सकते हो, असानी से निकाल सकते हो, कि कितने 2 digits वाले number होते हैं, कित उतनी भी digits दे दी जाएं, आप असानी से निकाल सकते हो, ठीक है, पहले तो यहां पर table दे कर रखा है, table में क्या है, one digit numbers, जो one digit numbers है, वो one to nine तक के होते हैं, from one to nine, तो उसमें कितने numbers होते हैं, total nine numbers होते हैं, one digit वाले कितने numbers हैं, nine numbers है, ठीक है, फिर पूछा जा रहा है, two digit numbers, तो two digits में कितने numbers होंगी, सबसे पहले तो two digits वाले जो numbers हैं, वो from, कहां से start होते हैं, from 10, and कहां पे कतम होते हैं, 99 पर, ठीक है, ऐसे three digit numbers की बात करें, यह start होते हैं from, from 100, and कहां पे कतम होते हैं, 999 पर, ठीक है, then four digits वाले की बात करें, four digit numbers जो हैं, वो start होते हैं, from 1000, and कहां पे complete होते हैं, 9999, ठीक है, ऐसे ही अगर हम five digit numbers की बात करें, तो वो start होते हैं, from, from 10000, और कहां पे खतम होते हैं, 99999, ठीक है, इतना आ गया समझ में, अब ऐसे numbers के बीच में हमें यह निकालना है कि कितने numbers, three digit वाले हैं, two digit वाले हैं, four digit वाले हैं, या five digit वाले हैं, तो यह निकालना बहुत ही जादा difficult हो जाएगा, क्योंकि एक-एक number आपको count करना पड़ेगा, एंड इतना exam में हमारे पास time नहीं रहता है, तो उस वक्त हम क्या करेंगे, एक छोटी सी trick जो मैं आपको बताने वाली हूँ, उसे अपनाएंगी, ठीक है, क्या है वो trick, जैसे कि हमें इतना तो पता है कि जो one digit numbers हैं, वो one two लेकर nine तक होते हैं, क्योंकि nine के बाद ten आता है, वो two digit हो जाएगा, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले nine minus one करेंगे, तो answer क्या आएगा eight, लेकिन यहाँ पर तो ma'am nine है, तो हम क्या करेंगे, eight में कर देंगे plus one, तो answer क्या आजाएगा nine, तो यहाँ पर क्या है nine, आया समझ में, फिर हमें यह भी पता है जो two digit number है, वो ten से लेके 99 तक होते हैं, क्योंकि 99 के बाद आता है hundred, जो की three digit number है, क्या आता है, hundred जो की three digit number है, ठीक है, आया समझ में, तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर भी same ऐसे ही 99 में से 10 को minus करेंगे answer क्या आएगा 9 में से 0 गया 9 9 में से 1 जाएगा 8 89 में अब हम कर देंगे plus 1 तो answer क्या आएगा 9 plus 1 10 यहाँ पर 1 करी जाएगी 1 plus 8 9 हमारा answer क्या आ रहा है 90 तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे 90 लिख देंगे then उसके बाद हम बात करें 3 digits number की जो की 100 से लेके 999 तक होते हैं क्योंकि 999 के बाद आ जाता है 1000 जो की 4 digit number है ठीक है तो इसमें भी हम कैसे find out कर सकते हैं कि कितने numbers 3 digit numbers है तो same ऐसे ही 999 में से हम minus कर देंगे 100 को तो answer क्या आएगा यहाँ पर 9 यहाँ पर 9 यहाँ पर 8 ठीक है 899 answer आ गया उसमें plus 1 कर देंगे तो क्या होगा 9 plus 110 1 केरी यहाँ पर 1 plus 9 10 1 केरी यहाँ पर 1 plus 8 कितना हो जाएगा 9 तो हमारा answer कितना आ रहा है 900 आ रहा है तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे 900 ठीक है आया समझ में next हम देख लेते हैं 4 digit numbers हमें पता है 1000 to 999 में क्या आते हैं 4 digits numbers आते हैं उसके बाद अगर हम बढ़ते हैं आगे तो 5 digit numbers आने लगेंगे ठीक है आया समझ में तो सेम ऐसे ही करना है हमें यहाँ पर भी 999 में से हम माइनस कर देंगे 1000 को ठीक है तो यहाँ पर 9 में से 0 गया 9 आएगा 9 में से 0 गया 9 आएगा 9 में से बन जाएगा 8 आएगा अब इसमें हम कर देंगे 1 प्लस यह जो answer आया उसमें 1 प्लस कर देंगे 1 प्लस 9 10 1 कह रही हैं पर 1 प्लस 9 10 1 कह रही हैं पर 1 प्लस 9 10 होते हैं आया समझ में चली अब next देख लेते हैं five digit numbers जो है वो 10,000 and 99,999 के बीच में आते हैं तो इनका भी निकालने के लिए हम सेम यही method use करेंगे 99999 में से हम minus कर देंगे किसे 10000 answer यहापे 9 आएगा यहापे भी 9 यहापे भी 9 यहापे भी 9 यहापे plus 1 तो 1 plus 9 10 1 के यहापे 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 तो हमारा answer क्या आ रहा है 90,000 क्या answer आ रहा है 90,000 हमारा answer आ ठीक है तो हमने यह क्या किया है हमने निकाल लिया है कि कितने numbers two digits वाले होते हैं three digits वाले होते हैं 4 digits वाले होते हैं, and even 5 digits वाले होते हैं, ठीक है, इतना वागया समझ में आया है, तो जल्दी से आप इसे note down कर लीजिए, कर लिया आपने note down और वीडियो अच्छी लग रही है, तो आपको क्या कर देना है, जल्दी से इस वीडियो को like, comment and share कर देना है, ठीक है, चलिए, अब next क digit sums of numbers, कोमल observe that, when she add up digits of certain numbers, the sum is the same, क्या बोला जा रहा है, हमें देके रखा है, digit sum of numbers, numbers जो देके रखे, उनके अगर हम digits को add करते हैं, तो क्या होता है, कोमल ने क्या observe किया, जब वो कुछ numbers ले रही है, and उनके digits को add कर रही है, तो उसको जो answer मिल रहा है, वो same मिल रहा है, जैसे कि, उसने क्या किया, 6 plus 8 किया, सबसे पहले उसने एक number ले लिया, 68, ठीक है, एक number क्या लिया, 68 लिया, फिर उसकी digits को add किया, मतलब 6 plus 8 किया, तो उसका answer आ रहा है, यहां पे 14, ठीक है, फिर उसने दूसरा number लिया, 176, and उनकी digits को add किया, 1 plus 7 plus 6, तो भी उसका answer क्या आ रहा है, 545 फिर उसने तीसरा number लेकर देखा 545 बड़ ओड़ दीं मिल्रहा है तब भी answer कया आरहा है 14 ही आ रहा है तो क्या देख रही है उसने numbers तो अलग- अलग लिए लेकिन जैसे ही उनके digits को add किया answer तो उसे same ही मिल रहा है ठीक है आया समझ में तो यहाँ पर देखे रखाया, for example, adding the digits of the number 68 will be same as adding the digits of 176 और 545, वही चीज़ बोली जा रहे हैं जो मैंने आपको यहाँ पर समझाया है, ठीक है? यह answer जो है, वो same आ रहे हैं, ठीक है? आया समझ में आया है, तो आप जल्दी से इसे भी note down कर लीजिए कर लीए आपने note down, चलीए अब next यहाँ पर क्या देखे रखाया है, digits detectives after writing numbers from 1 to 100 Dinesh wondered how many times he would have written the digit 7 क्या बोला जा रहा है, यहाँ पर digits detect कर रहे हैं, ठीक है? यह topic है हमारा आगे समझ में, तो सबसे पहले बोला जा रहा है, कि जो Dinesh उसने क्या देखा? उसने जब 1 to 100 तक numbers लिखे, तो वो सोच रहा था कि कितने times 7 आता है मतलब 1 to लेकर अगर हम 100 तक numbers लिख लेते हैं, तो कितने times उसमें 7 आ जाएगा? ऐसा वो सोच रहा था, he would have written the digit 7, how many times he would have written the digit 7? मतलब यह जो digit 7 है, वो उसने कितने times लिखा होगा? यह वो सोच रहा था, ठीक है? अमंग the numbers 1 to 100, how many times will the digit 7 occur? शायर उसको answer नहीं मिला, तो हमसे वो पूछ रहे हैं कि हमीं बता दे, उसकी help कर दे, कि 1 to 100 तक कितने times हमें 7 digit 7 नमबर देखने को मिलेगा, ठीक है? अमंग the number 1 to 1000, how many times will the digit 7 occur? ऐसी हमसे पूछा जारा, अगर हम 1 to 1000 numbers की बात करें, तो यह जो 7 है, यह कितने times occur होगा, ठीक है? आया समझ में, सबसे पहले, यहाँ पर देखी, यहाँ पर भी कुछ numbers देके रखें, 237, 57, 877, 704, 117, 99676, तो हम क्या देख पार हैं, अगर हम सिर्फ 7 की बात कर रहे हैं, तो 1 time, 2 time, 3 time, 4 time, 5 time, 6 time, 7 times, यहाँ पर इन numbers में हमें 7 times, 7 देखने को मिल रहा है, ठीक है? आया समझ में, ऐसे ही हमें क्या करना है? ऐसे हमें 1, 2 लेकर 100 तक बताने हैं कि कितने 7 हमें मिल जाएंगे, ठीक है? कितने times हमें 7 मिल जाएंगे, ठीक है? आया समझ में चलिए, तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करें, starting से, एक-एक करके देखते हैं, 1 to 10 तक कौनसा number आता है 7 आता है, ठीक है? 11 to 20 तक कौनसा number आता है, जिसमें 7 हो? 17, हाना? Then उसके बाद, 21 to 30 में कौनसा number है, जिसमें 7 आता है, तो 27, हाना? Then 31 to 40 में कौनसा है सा number है, जिसमें 7 आता है? 37, फिर उसके बाद 41 to 50 में कौनसा है सा number है, जिसमें 7 आता है? 47, फिर उसके बाद 51 to 60 में कौन से ऐस नमबर है जिसमे 7 आता है 57 ठीक है then उसके बाद 61 to 70 में कौन से ऐस नमबर है जिसमे 7 आता है तो 67 and in fact 70 में भी 7 आता है है ना then 71 to 80 में अगर हम देखे कौन से ऐसे numbers हैं जिसमें 7 आता है तो पूरी line ही आपको 7 की दिखेगी 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79 and then उसके बद 80 आता है तो वो हम नहीं लिखेंगे फिर हम 81 to किसकी बात करी 90 की तो उसके बीच में कौन सा इसा number है जिसमें 7 आता है ठीक है? Then 91 to 100 की बात करें तो कौन सा इसा number से जिसमें हमें 7 दिखेगा? तो वो हो जाएगा 97 ठीक है? आगे है समझ में तो मतलब all possible जितने भी numbers हैं जिनमें 7 हमें देखने को मिली जाता है 1 to 100 के बीच में तो वो हमने लिखती है अब हम count कर लेंगे 1 ये 1 time 7 है ये 2, ये 3, ये 4, ये 5, ये 6, ये 7, ये 8, ये 9, ये 10, 11, 12, 13, 14, 15 and 16 77 में 2 7 है तो 15 and 16, 17, 18, 19, 20 हमें कितने times 7 देखने को मिल रहा है? 20 times तो यहां पर हम लिख देंगे 7 will occur, ठीक है? इतना आगया समझ में आया है तो आप जल्दी से इसे note down कर लीजिए कर लिया अपने note down, चड़िए अब next question क्या बोला जा रहा था? Among the numbers 1,000, how many times will the digit 7 occur? सेम ऐसे ही question है, अब हमें 1, 2000 तक देखने है, ठीक है? तो यह क्या है, यह आपके लिए homework है, आपको देखना है कि 1, 2000 में कितने ऐसे numbers है, जहां पर 7 आता है कितने times हमें 7 देखने को मिल जाता है, ठीक है? आया समझ में and comment section में मुझे इसका answer च्रही है, ठीक है? अब next क्या है, next step figure it out जो की आपके page number 60 में देखे रखी हुई है, ठीक है? तो question first क्या है, digit sum 14, ठीक है? किसकी बात हो रही है? 14 की बात हो रही है, ठीक है? कौनसे number की बात हो रही है? 14 की, ठीक है? Write other numbers whose digit add up to 14? बोला जा रहा है कि हमें ऐसे numbers लिखने हैं, जिने हम क्या करें, जिने हम add करें, तो हमारा answer क्या है? हमारा answer 14 ही है, ठीक है? आया समझ में? चलिए तो इसमें हमें क्या करना होगा? इसमें हमें दिमाग लगाना होगा, ठीक है? अगर हम बात करते हैं59 की किस की बात कर रहे हैं 59 की तो आप क्या देख पाओगे 5 plus 9 कितना होता है 14 होता है ठीक है आया समझ में आगर हम 49 लेते तो 4 plus 9 कितना होता है 13 लेकिन हमें क्या चाहिए 14 चाहिए ठीक है आया समझ में, तो 59 के आगे कोई भी number ले लोगे न, आप 58 ले लो, ठीक है, 57, 56 है, उसके आगे कितने भी numbers ले लो, आपको उनके sum का, आप उनका sum करेंगे, तो आपको 40 नहीं मिलने वाला, ठीक है, आया समझ में, एक एक करके अगर हम देखें भी, तो अगर आप 19 ले लो, तो 1 प्लस 9, 10 होगा, 29 ले लो, 2 प्लस 9 कितना होगा, 11, ठीक है, 39 ले लो, तो 3 प्लस 9 कितना होगा, 12, ठीक है, 49 ले लो, तो 13, 59 लेंगे, तभी जाके हमारा answer क्या आएगा, 14 आएगा, ठीक है, तो एक number क्या हो गया, 59 हो गया, क्योंकि 5 प्लस 9 कर रहे हैं, तो answer क्या आ रहा है, 14 आ रहे है, ठीक है, पिर दूसरा नमबर क्या हो सकता है, दूसरा नमबर हम क्या कर सकते है, 5 को बढ़ा कर 6 लिख सकते है, 9 को घटा कर 8 लिख सकते है, क्योंकि जब हम 6 प्लस 8 कर रहे हैं, तब भी हमारा अंसर क्या आ रहा है, 14 ही आ रहा है, ठीक है, आया समझ में, ऐसे ही 6 को बढ़ा कर 7 लिख सकते हैं, और 8 को घटा कर हम क्या लिख सकते हैं, तो 7 प्लस 7 करेंगे, तब भी 14 आएगा, ठीक है, ऐसे ही 7 को बढ़ा कर 8 लिख सकते हैं, इस 7 को घटा कर 6 लिख सकते हैं, तो 8 प्लस 6 करेंगे, तब भी क्या आएगा, 14 ही आएगा, ठीक है, दैन उसके क्या कर सकते हैं हम यहाँ पर 9 लिख सकते हैं यहाँ पर 5 लिख सकते हैं ठीक है 8 को बढ़ा कर हमने 9 कर दिया 6 को गटा कर हमने 5 कर दिया तो 9 प्लस 5 करेंगे तब भी कितना आएगा 14 आएगा ठीक है आया समझ में फिर अगर हम 9 को बढ़ा कर 10 कर देते हैं और 5 को गठा कर 4 कर देते हैं तो यह देखो यहां पर 1 plus 0 plus 4 करोगे तो आंसर आएगा 5 14 नहीं आ रहा है तो अब हम यह pattern इस्तिमाल नहीं कर सकते हैं ठीक है अब हमें थोड़ा change करना पड़ेगा pattern को ठीक है आया समझ में तो क्या कर सकते हैं अगर हम 1 ले 2 और 9 ले 1 2 & 9 ले और इनको add करें तो क्या लेगा 1 plus 2 plus 9 कितना आजाएगा 12 आ जाएगा क्या 14 नहीं आ रहा परार ना अगर हम 1 plus 3 PLUS 9 करें तो हम क्या देख पाएंगे 1 plus 3 plus 9 कितना होगा 13 होगा यह भी 14 हो रहा है नहीं हो रहा न तो लेकिन अगर हम 149 नमबर ले ले तो 1 प्लस 4 प्लस 9 कितना हो जाएगा ultimately हमारा answer यहाँ पर 14 आ रहा है ठीक है मतलब 149 नमबर लेते हैं उनके digits को add करेंगे तब भी answer क्या रहा है यहाँ पर 14 आ रहा है ठीक है तो 1 प्लस 5 प्लस 8 करोगे तब भी answer क्या आएगा 14 आएगा ठीक है ऐसे ही 1 को as it is रहने देते हैं 5 को बढ़ा कर 6 कर देंगे 8 को घटा कर 7 कर देंगे ठीक है इसमें logic लगाना है कि एक number अगर बढ़ा रहे हो एक digit तो दूसरे digit घटानी पड़ेगी ताकि balance बना रहे 14 का 14 ही answer ऐसा होगा एक को बढ़ा रहे दूसरे को भी बढ़ा रहे तो number बढ़ेगा 14 की जगा 16 हो जाएगा लेकिन हमें 14 ही रखना है तो एक चीज घटा रहे हैं तो दूसरी बढ़ानी पड़ेगी ऐसे ही same 1 रहने तो 7 को बढ़ा कर 8 and 6 को घटा कर 5 कर दो तब भी क्या answer आ रहा है तब भी 14 आ रहा है ऐसे ही similarly 1 को ऐसी रहने दो 8 को बढ़ा कर 9 कर दो 5 को घटा कर 4 कर दो तो 1 प्लस 9 प्लस 4 करोगे तब भी answer क्या आएगा 14 आएगा ठीक है आगे समझ में अब यहां पर 9 को बढ़ा कर 10 कर देंगे 4 को घटा कर 3 कर देंगे तो 1 प्लस 1 प्लस 0 प्लस 3 करेंगे तो answer क्या आएगा 5 मतलब अब यह pattern और ज्यादा follow नहीं हो सकता हम हम सिर्फ इनी numbers को ले सकते हैं जिनके digits को अगर हम sum करते हैं तो हमारा answer क्या आएगा 14 आएगा ठीक है इतना आगया समझ में चलिए अब और कोई numbers आपके दिमाग में आ रहे हैं यह आपको भी करना है ठीक है और कोई numbers आपको दिख रहे हैं आप वो भी लिख सकते हो ठीक है कुछ numbers मैंने बता दी यह सारे numbers, कुछ numbers आप खुद से भी prepare कर सकते हो, ठीक है, आया समझ में, तो अगर हम बात करते हैं, अब हम 1-1 वाले numbers ले लिए, अब 2 वाले लेते हैं, 2, 1 and 9 लिखते हैं, अगर हम last वाला आप greatest रहने दो, बीच वाला आप smallest ले लो, ठीक है, आपको आएगा 12, तो हम ये नहीं ले सकते, 2, 2, 9 ले-ले, तो 2 प्लस 2 प्लस 9 करेंगे, तो हमारा answer आएगा 13, हम ये भी नहीं ले सकते, 2 की जगा हम कर देते हैं, आप इला पर 14, बतलब 2, 13, 9 हम ले सकते हैं, ठीक है, फिर हम क्या करेंगे, 3 को बढ़ा कर 4, 9 को गटा कर 8 कर देंग and 8 को घटा कर 7 कर देंगे तो 2 प्लस 5 प्लस 7 कितना आ रहा है 14 आ रहा है ऐसे ही same 2 as it is रहेगा 5 को बढ़ा कर 6 7 को घटा कर 6 कर देंगे तो 2 प्लस 6 प्लस 6 कितना आएगा 14 ही आएगा ऐसे ही same 6 को बढ़ा कर 7 कर देंगे and 6 को घटा कर 5 कर देंगे तो 2 प्लस 7 प्लस 5 कितना होगा, 14 ही होगा, ऐसे ही सेम, 7 को बढ़ा कर 8 कर देंगे, 5 को घटा कर 4 कर देंगे, तो 2 प्लस 8 प्लस 4 कितना होगा, 14 ही होगा, similarly, 8 को बढ़ा कर 9 कर देंगे, 4 को घटा कर हम 3 कर रहे हैं, तो 2 प्लस 9 प्लस 3 कितना होगा, 14 हो रहे हैं, ठीक है, ऐसे यह pattern follow नहीं हो सकता ठीक है आगया समझ में तो जितने numbers possible थे almost मैंने आपको बता दिये हैं और कुछ numbers आपको लगते हैं तो आपको comment section में बताना है अभी आप इसे note down कर लीजिए कर लिया अपने note down और वीडियो अच्छी लग रहे है तो आपको क्या करना है जल्दी से इस वीडियो को like, comment and share कर देना है ठीक है चलिए अब next question क्या है what is the smallest number whose digit sum is 14 तो वो तो हमने already देख लिया है कि 59 ही सबसे smallest number है जिनके digits को हम add करें तो हमारा answer क्या आएगा 14 आएगा ठीक है तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं 59 ठीक है next हम देखते है what is the largest 5 digit number whose digit sum is 14 अब हम से पूछा जा रहा है largest 5 digit number जिनके digits को हम sum करेंगे तो हमारा answer क्या है 49 ठीक है तो largest 5 digit number क्या होता है वैसे 99999 ठीक है तो हम इनको sum करने पैठेंगे तो 14 तो आने नहीं वाला है इन digits को sum करने पैठेंगे तो हमारा answer क्या नहीं आएगा 14 नहीं आएगा लेकिन हमें क्या चाहिए largest 5 digit number भी हो और उसके digits को जब हम sum करें तो answer क्या है 14 भी आए ठीक है तो 9 को हम as it is रहने देते है 9 को हम as it is रहने देते है 9 के बाद और क्या number ले सकते है 9 के बाद हम ले सकते है 5 क्योंकि 9 प्लस 5 कितना होता है 9 प्लस 5 होता है 14 लेकिन हमें क्या चाहिए 5 digit number तो इसे 5 digit number बनाने के लिए 3 0 लगा देंगे ठीक है तो हमारा answer क्या आ रहा है 9 5 0 0 0 तो जब हम digits को प्लस करने बैठोगे तो 0 0 0 की तो कोई value नहीं होगी मतलब 9 प्लस 5 प्लस 0 प्लस 0 करोगे 9 प्लस 5 कितना होगा 14 14 प्लस 0 14 14 प्लस 0 14 14 प्लस 0 14 ही आएगा तो हमारा answer यहाँ पर 14 आ जाएगा तो largest 5 digit number जिनके digits का sum 14 होगा वो क्या हो जाएगा 9 5 0 0 0 तो यहाँ पर हम लिख देंगे 9 5 0 0 0 ठीक है? चलिए अब next देख लेते हैं How big a number can you form having the digit sum of 14 14 बोला जा रहा है कि हम क्या करते हम मतलब ऐसे कौन सा बड़ा number बना सकते हैं जिनके digits को अगर हम sum करें तो हमारा answer क्या है? 14 आए ठीक है तो यही चीज लेकर देख लेते हैं 9 5 लेकर देख लेते हैं 14 तो होते ही है लेकिन हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए big number तो हम क्या करेंगे? 0 0 0 0 0 बहुत सारे zeros लगा देंगे ठीक है? तो हमसे पूछा जा रहा है कि can you make an even bigger number क्या आप उससे भी जादा bigger number बना सकते हैं जैसे कि हमने यह ले लिया कि इतना bigger number हम बना सकते हैं जिनके digits को हम add करेंगे तो हमारा answer 14 आएगा ठीक है? तो हमसे question ही किया जा रहा है कि इससे भी बड़ा number बना सकते हैं क्या? तो बिल्कुल बना सकते हैं थोड़े और zeros add कर दो तो तब भी answer तो 14 ही आएगा क्योंकि हम zeros को add कर रहे हैं जिरो को add करने पर क्या आएगा? 14 ही आएगा हमारा answer ठीक है? तो हम यहाँ पर लिख देंगे Yes, we can make an even bigger number ठीक है? तो 95 और भी 0 लगा दू ठीक है? देखने में ही पता चल रहे हैं कि हाँ और बड़ा number ले लिया हमने लेकिन answer तो क्या आएगा? answer तो 14 नहीं आएगा ठीक है? आगया समझ में आया है तो आप इसे भी जल्दी से note down कर लीजिए कर लिया अपनी note down? चलिए next question क्या है? find out the digit sum of all the numbers from 40 to 70 मतलब 40 से लेके 70 तक के हमें numbers लिखने हैं and हमें बताना है कि उनका digit sum क्या आएगा? मतलब उनके digits को जब हम add करेंगे तो हमारा answer क्या आएगा? ठीक है? यह और observation with the class class के लिए एक activity देखे रखिए ठीक है? तो यहाँ पर हम लिख देते हैं numbers and यहाँ पर हम लिख लेते हैं digit sums तो सबसे पहले 40 से start करेंगे 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 ठीक है? and जब हम digits को add कर रहे हैं 4 प्लस 0 कितना होगा? 4 ही होगा 4 प्लस 1 कितना होगा? 5 हो जाएगा ठीक है? 4 प्लस 2 कितना हो जाएगा? 6 हो जाएगा 4 प्लस 3 कितना होगा? 7 4 प्लस 4, 8 then 4 प्लस 5, 9 then 4 प्लस 6, 10 then उसके बाद 4 प्लस 7 कितना आ रहा है? 11 then उसके बाद 4 प्लस 8 कितना आएगा? 12 and then उसके बाद 4 प्लस 9 कितना आएगा? 13 आ जाएगा ठीक है? कितना आ जाएगा यहाँ पे? 13 आ जाएगा इतना आया समझ में चलिए then उसके बाद और numbers ले लेते है 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 ठीक है तो अगर हम इसकी बात करते हैं यह क्या है? यह numbers है और इनके digit sum की बात करते हैं तो 5 प्लस 0 कितना होगा? 5, 5 प्लस 1, 6, 5 प्लस 2, 7, 5 प्लस 3, 8, 5 प्लस 4, 9, 5 प्लस 5, 10, 5 प्लस 6, 11, 5 प्लस 7, 12, 5 प्लस 8, 13, 5 प्लस 9, 14, and 6 प्लस 0 कितना हो जाएगा? 6 हो जाएगा ठीक है? इतना आया समझ में then उसके बाद हम बात करते हैं 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 77 की तक का बोला गया? हमने 70 की तक लिख दिया ठीक है? तो यह आपके लिए homework है आपको बताना है कि जब हम इन digits को add कर रहे हैं इन numbers के digits को add कर रहे हैं तो हमारा answer क्या आ रहा है? ठीक है? आगया समझ में? चलिए फिर जल्दी से note down कर लीजिए कर लिए आपने note down? चलिए अब next क्या है? next है question third question third क्या है? calculate the digit sum of three digit numbers whose digits are consecutive for example 3, 4, 5 do you see a pattern? will this pattern continue? क्या बोला जा रहा है? कि हमें क्या करना है? digit sum calculate करना है वो भी three digits numbers का ठीक है? three digit numbers का digit sum find out करना और numbers कैसे होने चाहिए? consecutive होने चाहिए ठीक है? कैसे होने चाहिए? consecutive जैसे कि आप देख सकते हैं आप example देके रखा है 3, 4, 5 तो आप देख सकते हैं 3 के बाद 4 आता है 4 के बाद 5 आता है कि उनका digit sum क्या आएगा? ठीक है? तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं numbers की और यहाँ पर हम बात कर लेंगे digit sum की ठीक है? तो सबसे पहले हम यहाँ पर ले लेंगे 1, 2, 3 हम यहाँ पर क्या ले रहे हैं? 1, 2, 3 ठीक है? आगे है समझ में अब देख सकते हो एक के बाद एक number लिया है इंटीन digit number ही लिये हैं ठीक है? देन उसके बाद 2, 3, 4 देन उसके बाद 3, 4, 5 देन उसके बाद 4, 5, 6 देन उसके बाद 5, 6, 7 देन उसके बाद 6, 7, 8 देन उसके बाद 7, 8, 9 and then अगर हम लिखते हैं 8, 9, 10 आ जाएगा ये 4 डिजिट number बन जाएगा तो हम ऐसा नहीं लिखेंगे स्रिफ यहीं तक लिखेंगे ठीक है? स्रिफ 7, 8, 9 तक ही लिखेंगे ठीक है? अब हम क्या करेंगे? इनके digits को add कर देंगे तो 1, 2, 2, 3 करते हैं तो हमारा answer क्या आएगा यहां पर? 12 आ जाएगा ठीक है? देन उसके बाद 4 प्लस 5 प्लस 6 करेंगे तो हमारा answer क्या रहा है यहां पर? 15 आ रहा है देन उसके बाद 5 प्लस 6 प्लस 7 करेंगे तो हमारा answer क्या रहा है यहां पर? 18 आ रहा है then उसके बस 6 plus 7 plus 8 करेंगे तो हमारा answer क्या आएगा यहाँ पे तो हमारा answer यहाँ पे क्या आजाएगा 6 plus 7 कितना होगा 13 13 plus 8 कितना हो जाएगा 21 ठीक है then उसके बस 7 plus 8 plus 9 करेंगे तो हमारा answer क्या आएगा 7 plus 8 15 15 plus 9 कितना हो जाएगा 24 ठीक है यह हमने क्या किया यह हमने consecutive three digits numbers भी लिख लिए और उनका digits sum भी कर लिया ठीक है आया समझ में फिर पूछा जा रहा है do you see a pattern क्या आपको कुछ pattern दिख रहा है अगर दिख रहा है will this pattern continue क्या यह pattern continue होता रहेगा तो हाँ भी है यहाँ पे हमें pattern दिख रहे है yes क्या है वो pattern ठीक है अगर हम सबसे starting वाला number लेते हैं जैसे कि one है two है three है four है five है six है seven है ठीक है सबसे starting वाला number ले रहे है one और उसमें plus कर दे रहे है one तो answer क्या आएगा two ठीक है then अगर हम multiply कर रहे है three से तो answer क्या आएगा six यहाँ पर क्या है six है सेम ऐसे यहाँ पर क्या है 2 है 2 प्लस 1 कर दे रहे हैं तो answer क्या रहे है 3 3 को अगर 3 से multiply कर रहे हैं तो answer रहे है 9 तो यहाँ पर भी क्या है 9 ठीक है then उसके बाद यहाँ पर क्या है 3 तो 3 प्लस 1 कर रहे हैं तो answer क्या रहे है 4 4 को 3 से multiply कर रहे हैं तो answer क्या रहे है हमारा 12 यहाँ पर 4 है, 4 प्लस 1 कितना होगा, 5, 5 को कर देंगे, 3 से multiply, तो answer क्या आएगा, 15, फिर यहाँ पर 5 है, 5 प्लस 1 कितना होगा, 6, 6 को 3 से multiply कर देंगे, तो answer क्या आएगा, 18, फिर यहाँ पर है 6, 6 प्लस 1 कितना होगा, 7, 7 को कर देंगे 3 से multiply तो answer क्या आएगा, यहाँ पर 21 फिर यहाँ पर है 7, 7 प्लस 1 कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा, 8 multiply by 3 कर देंगे तो answer क्या आएगा, 24 और यहाँ पर भी क्या है यहाँ पर भी 24 है तो यही पैटन हमारा यहाँ पर पॉलो हो रहा है समझ में आया चली तो जल्दी से आप इसे note down कर लीजिए कर लिया अपने note down तो यहाँ पर होती है हमारी वीडियो complete I hope आपको वीडियो समझ में आई है और अच्छी लगी है वीडियो अगर आपको समझ में आई है तो आपको क्या करना है जल्दी से इस वीडियो को like comment and share करना है and then फिर जाना है YouTube चैनल पर and कर देना है magnet brains को subscribe यह रही हमारी application यह रही हमारी website and यह रहे हमारे top courses जो आपको provide कर आते हैं free of cost quality education e-books and e-notes की जो link है आपको description box में मिल जाएगी and यह रहे हमारे other social media platform जैसे की YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, Twitter आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं and कर सकते हैं magnet brains को follow अब इससे next video में मैं आपको क्या पढ़ाने वाली हूँ यह जानने के लिए करना क्या होगा YouTube चैनल पर जाके कर देना होगा magnet brains को subscribe Thank you so much